सबी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ओनलाइन आई टी आई पर दोस्तों दक्षिन हर्याडा बिजली वितरन डिगम लिमिटेड भीवानी में आई टी आई पास कैंडिडेट्स के लिए awareness की एक भरती का notification जारी हुआ है और इस vacancy की जानकरी आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कि आप इसमें किस तरीके से apply कर सकते हैं किन trades के लिए यहाँ पर भरती निकाली गई है और क्या dates रखी गई है सारी जानकरी आज की वीडियो में आपको मिलने वाली है इस वेकेंसी का नोटिफिकेशन आपको स्क्रीन पर नजर भी आ रहा होगा इसे आप हमारे टेलिग्राम दूसे भी डाउनलोड कर सकते हैं ये जो भरती निकाली गई है ये 2023-2027 के लिए निकाली गई है इस अपरेंटिस की भरती में आपको अपलाई करने के लिए जो ट्रेड्स यहाँ पर निकाली गई है सबसे पहले लाइन में इलेक्रिशन यानि इलेक्रिशन ट्रेड्स के लिए 148 पद निकाले गई हैं डाउट्समें के लिए 21 पद निकाले गई हैं और से एक वर्ष के दोरान आपको नियमानुसार वेतन भी दिया जाएगा अपलाई करने के लिए आपकी IT in trades में होनी चाहिए तब याब इसमें अपलाई कर सकते हैं अपलाई करने के process की मैं अगर बात करूँ तो सबसे पहले आपको Apprentice India की official website पर जाना पड़ेगा जिसका link इस वीडियो के description में आपको मिल जाएगा इस पर आपको Apprentice की किसी भी भरती पर अपलाई करने के लिए अपना registration करना जरूरी होता है अगर आपने अपना registration अभी तक Apprentice India पर नहीं किया है तो आप I button पर वीडियो देखकर अपना registration कर ले registration करने के पस्चार आपको Apprentice opportunities में जाना होगा इसके बाद यहाँ पर आपको location में भीवानी select करना है और भीवानी select करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपको भीवानी select करना है इसके बाद आपको establishment name में SE, कोमा और जैसे यह आप यह टाइप करेंगे नीचे की ओर list open हो जाएगी यहाँ पर आपको मैं करके बता देता हूँ इस list में SEOP circle DHB when भीवानी करके 4-5 option खुल गए हैं इसके आपको सबसे नीचे वाले option पर जाना है और आपको क्लिक कर देना है जैसे कि आप देख सकते हैं पर 5 opportunities open हो गई है सबसे पहले electrician वालों के लिए lineman की post पर निकली हुई है इसी तरीके से draftsman, mechanical के लिए निकली हुई है, computer operator, stenographer, stenographer English जिन भी trades के लिए यहां पर vacancy निकली हुई है उनमें आप सीधे यहां से apply कर सकते हैं इस apply करने के process पे भी हमने video बना रहे कि जिससे आप i button पर click करके देख सकते हैं apply करने के अगर dates की बात करें तो 10 April से लेकर 14 April तक आप इस vacancy में apply कर सकते हैं apply online इस तरीके से करने के बाद आपको आपके original documents जिसमें मैं आपको बता देता हूँ आपका photo, 10th की mark sheet, ITA की mark sheet, अधार card, paint card, जाती प्रमान पत्र, हरियाना का मूल निवासी प्रमान पत्र, यह सब लेकर 18 April से लेकर 21 April के बीच में, यहाँ पर जो कारेले का पता दिया हुआ है जिसको मैं बता देता हूँ अधिक्षन, अभियंता, परिचालन, मंडल, दक्षिन, हरियाना, बिजली, वित्रन, निगम, लिमिटेट, बीटी, एम, मील, भिवानी यहाँ पर जाना है और यहाँ पर अपने डोकुमेंट जमा करा देने हैं इसके बाद आपका जो अप्रेंटिस का फॉर्म में वो सब्बिट हो जाएगा पूरी तरीके से इसके बाद जो आपकी अप्रेंटिस के लिए अगर सेलेक्शन होता है सेलेक्शन में यहाँ पर कोई एक्जाम का प्रोसेस नहीं दिया हुआ है केवल यहाँ पर आपकी जो प्रसेंटेज है उसी के अधार पर शाहिद आपका सेलेक्शन कर लिया जाएगा जो भी process आगे रहेगा उसकी जानकरी आपके दिये हुए mobile number या email ID पर आपको मिल जाएगी आपका email और mobile number जो apprentice इंडिया पर arrestation करते हैं जो आप mobile number और email ID डालते हैं उसी से यहाँ पर लिया जाएगा और उसी पर आपको संपर्क किया जाएगा तो इस तरीके से आप इस वेकेंसी में apply कर सकते हैं apprentice का मोका आपको एक साल के लिए मिलेगा और एक साल के लिए आप जो apprentice करेंगे उस दोरान आपको जो निमेनोसार stipend जो भतता है वो दिया जाएगा ठीके पूरी जानकारी apprentice पर आपको चाहिए तो भी आप हमारी वीडियो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं तो इस टुडेंट उमीदे की इस वेकेंसी की जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे like जरूर करें साथ ही आगे भी ITI की job updates को सबसे पहले पाने के लिए और सबसे सटीक information पाने के लिए हमारी YouTube चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाते साथ ही हमने Instagram और Telegram चैनल पर भी जरूर फोलो कर रहे मिलते हैं अगली वीडियो में टेक केर